Hello friends, welcome back in the tag. और मैं हूं आपका होस्ट Harpreet Singh. और दोस्तों, मेरी जो पिछली बनाई हुई वीडियोस को आप आ, मेरे फ्रेंड्स ने काफ़ी पसंद किया, अच्छे अच्छे लोगों ने कमेंट्स अच्छे अच्छे दिए हैं, तो मुझे लग रहा है कि मेरी वीडियोस बनाने का मकसद जो है वो पूरा हो रहा है। मेरे कुछ फ्रेंड्स, मेरे कुछ बड़े भाइयों का आ, मुझे सजेशन था कि आपकी वीडियोस में थोड़ा सा आप इसके जो लेवल को है वो इस तरह से सेट कीजिए ताकि एक नॉन साइंटिफिक बैकग्राउंड के पर्सन को भी वो आसानी से समझ आए। तो आज का मेरा वीडियो साइंटिफिक बैकग्राउंड वाले लोगों के लिए जितना इंपॉर्टेंट है उतना ही इंपॉर्टेंट नॉन साइंटिफिक बैकग्राउंड के लोगों के लिए भी होगा। तो मैं आज आपके पास लेके आया हूं Covid19 डिजीज़ के जो ट्रीटमेंट्स हैं वो क्या होने चाहिए और क्या नहीं होने चाहिए, मैं इनको डिस्कस करने वाला हूं आपके साथ। तो इससे पहले मेरा जो क्वेश्चन है वो Dr Biswaroop ने कई बार अपनी वीडियोस में बोला है कि यार अगर किसी को Covid19 डिजीज़ होती है तो सबसे पहली बात उसके ह्यूमन राइट्स क्या कहते हैं, उसके ह्यूमन राइट्स सरकार बिल्कुल ख़त्म कर देती है, ज़बरदस्ती उस पेशेंट को उठा के लेके जाया जाता है, उससे ये भी नहीं पूछा जाता कि तुमने इलाज करवाना है या नहीं करवाना, अगर करवाना है तो किस इंस्टीट्यूशन से करवाना है, किस थेरेपी के थ्रू करवाना है, एलोपैथी से करवाना है, आयुर्वेदिक से करवाना है, यूनानी से करवाना है या होममेड जो थेरेपीज है, कुछ ऐसा है ही नहीं, फिर भी उठा के लेके जाया जा रहा है। हालांकि हमें पता है कि कोरोना वायरस Covid19 डिजीज़ का कोई इलाज फिलहाल है ही नहीं, Vaccine भी नहीं है, फिर भी उठा के लेके जाया जा रहा है। पेशेंट की बात ही नहीं कर रहा मैं, सस्पेक्ट्स की बात कर रहा हूँ। जो सस्पेक्टेड पेशेंट्स हैं, पर्सन्स हैं, उनको जब वो लेके जाते हैं तो कर देते हैं सबसे पहले क्वारंटाइन। क्वारंटाइन के नाम पे वो उनको जेल में डाल देते हैं, जहां पे चार-चार घंटे, आठ-आठ घंटे, दस-दस घंटे कोई भी डॉक्टर उनका पता नहीं लेता, जिसकी वजह से वो पेशेंट अपने आप को इस तरह से फील कर देते हैं जैसे किसी पिंजरे में किसी पंछी को डाल दिया होता है। और उस कंडीशन में कुछ लोग तो ऐसा सोचते हैं कि वो या तो मर जाएं या तो सुसाइड कर लें। तो अगर ऐसे पर्सन्स को क्वारंटाइन किया जाता है तो मान लीजिए अगर कुछ डॉक्टर्स आ भी जाते हैं इलाज करने के लिए, तो तब वहां पे हिट एंड ट्राई शुरू हो जाता है। हिट एंड ट्राई की मैं अगर बात करूं तो सबसे पहले हमारे इंडिया में ही बहुत वाहवाहियाँ आईसीएमआर की आई थी और कई अलग-अलग इंस्टीट्यूशंस की कि वो एचआईवी की जो Vaccine है वो उससे पेशेंट्स को ठीक कर रहे हैं। सबसे पहला मेरा यहाँ पे क्वेश्चन यही होगा कि एचआईवी एक ऐसी Vaccine, एचआईवी की जो Vaccine है वो एड्स डिजीज़ को क्योर करने के लिए यूज़ की जाती है। तो माय डियर फ्रेंड्स, वो Vaccine जो जिस डिजीज़ के लिए यूज़ की जाती है वो उसी को नहीं ठीक कर पा रही, तो ये Covid19 को कैसे ठीक करेगी? ये मेरा सबसे पहला सवाल। दूसरा, मैं एक विद एग्जांपल आपको समझाता हूं। मान लीजिए एक दुकानदार है, वो एक कंघी बेच रहा है, एक कॉम्ब बेच रहा है जिसके दांत टूटे हुए हैं, उसके तीथ जो हैं वो टूटे हुए हैं। वो फिर भी कन्विंस करता जा रहा है कि आप ये कंघी खरीदो, ये बहुत अच्छी कंघी है, खरीदो खरीदो खरीदो। क्यों खरीदें? क्योंकि इस कंघी में एक टॉर्च भी है, ये अंधेरे में भी काम करेगी आपके लिए। तो यही काम यहाँ पे कोरोना वायरस के साथ हो रहा है। अलग अलग तरह की थेरेपी यूज़ की जा रही है, हिट एंड ट्राई किया जा रहा है, अंधेरे में तीर मारा जा रहा है और पेशेंट्स को मारा जा रहा है। मैं सीधी बात करूं तो लिटरली मारा जा रहा है। तो ये तो रही बात एचआईवी की Vaccine की। दूसरी जो थेरेपी यूज हो रही है वो तो ट्रंप, डोनाल्ड ट्रंप ने भी अप्रूव कर दी है, हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन। अब कुनीन नाम का आपने मॉलिक्यूल सुना होगा, पहले कुनीन चलता था, ये उसकी छोटी बहन है अब हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन। तो ये एक ऐसा मॉलिक्यूल है जिसके वर्ल्ड में पूरी तरह से सक्सेसफुल ट्रायल आज तक नहीं हुए और इसके साइड इफेक्ट्स मैं आपको ये दिखा देता हूं एक पिक्चर में कितने इसके साइड इफेक्ट्स हैं, फिर भी ये मेडिसिन दी जा रही है। इंडिया में गुवाहाटी में एक डॉक्टर ने हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन ली COVID19 से बचने के लिए, जिसकी वजह से उसकी डेथ भी हुई। ये आप देख सकते हैं यूट्यूब पे सर्च करके, ये भी आपको मिल जाएगा। तो ऐसी ऐसी थेरेपीज को यूज किया जा रहा है जिसका कोई नामो निशान ही नहीं है। ये तो फिर भी मुझे इतनी हैरान करने वाली बात नहीं हुई। अब जो मैं आपको एग्जांपल बताने जा रहा हूं वो तो सुन के मुझे सबसे पहले तो बहुत ही गुस्सा आया और उसके बाद हंसी भी आई। जो थर्ड एग्जांपल है वो है हमारे पीजीआई में जो चंडीगढ़ में है, वहाँ में वहाँ पे एमडब्ल्यू Vaccine को पेशेंट्स के ऊपर यूज़ किया गया और उन्होंने यह भी बताया कि ये काम कर रही है। अब एमडब्ल्यू Vaccine क्या है इसके बारे में आप सोच रहे होंगे कि ये एमडब्ल्यू Vaccine कोई नई आई है Vaccine जो कोरोना वायरस वर्ल्ड के पास कहीं भी नहीं है लेकिन इंडिया के पास आ गई। तो my dear friends, ये एमडब्ल्यू Vaccine है लेप्रोसी की Vaccine, कोढ़ की डिजीज की Vaccine. बहुत साल पहले पुराने टाइम्स में कोढ़ की बीमारी चलती थी, एक छूत की बीमारी चलती थी। अब ये छूत की बीमारी है तो कोरोना वायरस को भी आपने छूत की बीमारी बना दिया, क्या उस पर भी ये मेडिसिन यूज करोगे? मुझे तो ऐसे डॉक्टर्स पे तरस आ रहा है जो इस तरह की थेरेपीज को यूज कर रहे हैं। मेरा तो दिल करता है इन डॉक्टर्स को, आप, मैं तो नहीं यहाँ पे कुछ भी कहूँगा, लेकिन YouTube पे सबसे भयानक गाली जो चलती है वो आप नीचे कमेंट बॉक्स में इनके लिए टाइप कर सकते हो। बहुत सी बातें कर ली कि डॉक्टर्स क्या क्या कर रहे हैं, आपने क्या करना है इस डिजीज़ में। मान लीजिए किसी को COVID19 के सिम्टम्स लग रहे हैं, मैं ये नहीं कह रहा कि COVID19 डिजीज़ हो गई है, हो भी गई है, नहीं भी हुई है, दोनों कंडीशंस में सारे पैरामीटर्स सेम रहेंगे। हम पुराने टाइम पे जब भी किसी को कोल्ड एंड फ्लू होता था तो अपने आप को छोटे बच्चों से बचा के रखते थे, यहाँ पे भी वही करना है। मैं बार बार कह रहा हूँ कि किसी भी ऐसे पेशेंट को आपने बिल्कुल फेंक नहीं देना। यही मेन रीज़न है कि बहुत से लोगों की डेथ हो रही है। अगर मान लीजिए किसी घर में किसी पेशेंट में बहुत सारे सिम्टम्स आ रहे हैं, फीवर आ रहा है, चेस्ट में थोड़ी कंजेशन आ रही है, तो सिंपल सी बात यह है कि अगर वो कोई बुजुर्ग है या बच्चा है, सबसे पहले आप उसको बाकी घर वालों से बिल्कुल पूरी तरह से आइसोलेट कर दीजिए, उसको एक अलग रूम दीजिए और एक अलग वॉशरूम दीजिए। और इसके बाद क्या करना है, घर के किसी एक यंग मेंबर जिसका लगता है आपको इम्यून सिस्टम तगड़ा है, तगड़ा मतलब वो हेल्दी रहता है, नॉर्मली बीमार नहीं होता, आपने उसको अपॉइंट करना है। उस बंदे को उस पेशेंट की पूरी जिम्मेवारी लेनी होगी 8 से 12 दिन तक या 2 हफ्ते तक मिनिमम। वही बंदा, वही पर्सन उस पेशेंट को खाना देगा, उसको जो भी रिक्वायर्ड मटेरियल्स चाहिए होंगे वो प्रोवाइड करेगा, मतलब पूरी केयर टेकिंग वही बंदा करेगा बाय यूजिंग प्रिकॉशंस। कौन कौन से प्रिकॉशंस? मास्क दोनों यूज़ करेंगे और वहाँ पे सैनिटाइज़र का यूज़ पूरा वाइसली किया जाएगा। ये नहीं कि हर टाइम आप सैनिटाइज़र ही मारते रहो, उससे भी कोई बात नहीं बनने वाली। Hand cleaning, hand washing with soap proper की हुई जानी चाहिए। जो आप उसके यूटेंसिल्स यूज़ कर रहे हैं, उसके बर्तन हैं, सबसे पहले उसके बर्तन को आप अच्छे से क्लीन करें उस रूम से बाहर निकलते ही, मतलब आपने किसी तरह की कंटेमिनेशन बाहर नहीं जाने दी जाने देनी। अपने आप को जो पर्सन उसका टेक केयर कर रहा है उसको बचाव रखना होगा। अगर मान लीजिए इस बीच में बाय चांस उसको भी इन्फेक्शन हो जाता है तो यहाँ पे इतनी डरने वाली बात नहीं होगी, क्योंकि मैं पहले भी यही बता रहा हूँ, बार बार बता रहा हूँ कि जो कोरोना वायरस है वो अपने वीक पेशेंट को, अपने वीक शिकार को ढूंढता है। ज़्यादा जो यंगस्टर्स हैं, आपने देखा होगा मोर देन 1 लाख पेशेंट जो हैं ऑल ओवर द वर्ल्ड ठीक हो चुके हैं। वो ठीक इसी वजह से हुए हैं कि उनका इम्यून सिस्टम काम कर रहा है। ऐसा नहीं कि हर कोई वेंटिलेटर पे डाल दिया गया तो वो बच गया। वेंटिलेटर पे वही पेशेंट जाएगा जो एंड स्टेज पे चला जाएगा, जिसकी लंग्स में, जिसके एल्वियोलाई पे बहुत सारा म्यूकस, वो फ्लूइड, निमोनिक फ्लूइड फिल्ड हो जाएगा, वही वेंटिलेटर पे पहुंचेगा जिसको सांस लेने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है। अब अपने थेरेपी में करना क्या क्या है, वही चीज़ें जो हम बचपन से करते आए हैं। आपने उसे गर्म सूप देना है, ठंडे पानी के पास बिल्कुल भी नहीं जाना, मतलब ठंडा पानी तो पीना ही नहीं है। हो सके तो ल्यूक वार्म वाटर पीजिए, काढ़ा बना के पीजिए, अदरक शहद आप यूज़ कीजिए, सारी वही चीज़ें आप यूज़ करेंगे जो आप नॉर्मली कोल्ड के लिए यूज़ करते थे। इम्यूनिटी बूस्टिंग के लिए जो जो कंपोनेंट आप यूज़ कर सकते हैं, आंवला खा सकते हैं, थोड़ा च्यवनप्राश ले सकते हैं, चाहे गर्मी हो गई है लेकिन थोड़ा सा आप अमाउंट ले सकते हो दिन में 2 बार। तो ये मैं आपको नहीं बताने वाला कि और आयुर्वेदिक नुस्खे क्या क्या हैं, ये आपको मेरे से ज़्यादा पता होंगे कि कोल्ड एंड फ्लू में क्या किया जाता है।
और इसके अलावा आपने उस पेशेंट की नेबुलाइजेशन ज़रूर करनी है, नहीं कर सकते तो उसको स्टीम दिन में मिनिमम तीन बार स्टीम देनी ही देनी है और उसका इम्यून सिस्टम बेटर करने की कोशिश करनी है। विटामिन सी दीजिए, ज़्यादा खट्टी चीज़ें नहीं देनी, लेकिन विटामिन सी के सोर्सेज उसको आप ज़्यादा से ज़्यादा दीजिए ताकि जल्दी से जल्दी उसके बॉडी उसको कोप अप कर सके, उसके अगेंस्ट फाइट बैक कर सके। तो यही वो चीज़ें होंगी जो उस पेशेंट को बचाएंगी। अगर आपने इस पेशेंट को 10 दिन संभाल लिया तो उसकी बॉडी में इस वायरस के अगेंस्ट एंटीबॉडीज़ बनना शुरू हो जाएंगी, ये मैं लिख के दे सकता हूं आपको। अगर एक बार वो एंटीबॉडीज़ बन गई तो सारा काम खत्म हो जाएगा, वो पेशेंट रिकवर होना शुरू हो जाएगा। अगर आप ये चीज़ें नहीं कर पाए तो फिर आपकी बॉडी में एंटीबॉडीज़ नहीं आएंगी, आपकी बॉडी में ज़बरदस्ती डॉक्टर्स एक्सपेरिमेंटल ड्रग्स डालेंगे, जिसकी वजह से आपको फिर पता ही है क्या क्या होना है। तो my dear friends, आज का मेरा वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। मैं बार-बार यही कह रहा हूँ कि पैनिक नहीं क्रिएट करना यहाँ पे आपने। मैं देख रहा हूँ कि आजकल लोगों ने, पहले तो प्रशासन ने सड़कें जाम करी थी, बंद करी थी, आजकल तो लोगों ने अपनी गलियाँ तक बंद कर ली हैं। गलियाँ बंद करके क्या कर रहे हैं वो, दस-दस के ग्रुप में बाहर बैठे हुए हैं, बातें कर रहे हैं। ये कौन सी सोशल डिस्टेंसिंग है? तो my dear friends, अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो उसको ज़रूर शेयर कीजिए अपने जितने भी ग्रुप्स हैं, जितने भी फ्रेंड्स हैं, और चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। मैं ऐसी ही वीडियोस आपके लिए लाता रहूँगा जब तक कि मैं आपकी पूरी तरह से हेल्प ना कर दूं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you friends.